बस साथ रख जो शुद है शोट प्रस सिल्वर पांप मसाला सब की जुबापर औरिशा में पिछले कुछ दुनों से हो रही मुस्लधार बारिश के बाद अब लोगों को बार की तबाही का सामना करना पड़ रहा है हजारों एकड़ खेत जलमगन हो गए हैं जबकि शताधिक गाउं पानी की घेरे में हैं 11,632 लोगों ने अपने घरों को छोड़ कर सुरक्षित स्थानों पर शरण लेना शुरू कर दिया है जुने सरकार की तरफ से खादे पे मुहया कराई जा रही है ये स्तिती प्रदेश के चार जिले बालेश्वर, मयूर भंज, केंदू जर और सुंदर गड़ में बनी हुई है 33 प्रकंट के 264 गाउं और दो नगरपालिका में बाड़ के पानी के करण लगबक 40,000 लोग प्रभावित हैं बाड़ की संगीन स्तिती को देखते हुए मुख्यमंत्री ने सबसे ज्यादा प्रभावित बालेश्वर जिले का हवाई सर्वेक्षन भी किया इसके साथ ही उन्होंने प्रभावित लोगों को तुरंत सहायता मुहया कराने का निर्देश दिया राजविशेश राहत आयुक्त के कार्याले से प्राक जानकारी के अनुसार बालेश्वर जिले के भोगराई बस्ता जलेश्वर बालेश्वर सदर और रेमुना प्रखंट के 141 गाउं के 35,654 लोग बाड़ से प्रभावित हुए हैं 12,632 लोगों को सुरक्षि स्थानों पर पहुचाया गया है और 51 स्थानों पर मुफ्ट पका हुआ भोजन उपलब्र कराया जा रहा है आपको बता दे कि जिले में कोल 12,627 पशु प्रभावित हुए हैं 102 घरों को आंशिक रूप से नुकसान पहुचा है जिले के बाड़ पीडितों को 17.3 कुईंटल चूडा, 3.15 कुईंटल गुड और 99 पॉलिथिन बैग वितृत किये गए हैं बाड़ प्रभावित इलाकों में दो मेडिकल टीम और दो पशु चिकित सा दल भी तनात किये गए हैं इसी तरह मयूर भंज जिले में बाड़ का पानी घुसने से 22 प्रखंडों के 101 गाउं प्रभावित हुए हैं बारी पदा नगरपालिका के 11 वाड़ में भी बाड़ का पानी घुस गया है जिले में 2035 लोग बाड़ से प्रभावित हुए हैं जबकि 1603 लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुचाया गया है इसके अलावा चार भोजन केंद स्थापित किये गए हैं और प्रभावितों को मुफ्त में भोजन प्रदान किया जा रहा है दो जानवरों के मौत हो चुकी है 333 घर आंशिक रूप से शतिग्रस्थ हो गए हैं और एक घर पूरी तरा से शतिग्रस्थ हो गया है केंदू जर जिले के 5 प्रखंड पाटना, चम्पूआ, सहदपडा, हाट टीही और हरी चंदनपूर प्रखंड के कुल 22 गाउं ऐसे हैं जहां बार से प्रभावित वो हुए हैं प्रभावित लोगों को खाने के पैकेट उपलब्द कराए गए और एस आर सी कार्याले द्वारा जारी एक बयान के अनुसार बार प्रभावित इन जिलों में संभावित खत्रे को देखते हुए बालेशवर जिले में एक टीम, ODRF की साथ टीम और चार दमकल टीम भी तनात कर दी गई है इस तरह में यूरुभन जुले में 5 ODRF और 12 5 ब्रिगेट टीम और भद्रक में NDRF की एक टीम तनात कर दी गई है आपको बता दे कि मुख्यमंत्री मांजी ने बालेश्वर जुले में बार की सिती का हवाई सर्वेक्शन करने के बाद समीक्षा बैठक भी की है मुख्यमंत्री ने कहा कि बालेश्वर में बार के कारण 6 प्रखंट प्रभावित हुए हैं और 8,000 हेक्टर भूमी जलमगन है विशेश रूप से भोगराई, जलेश्वर और बलियापार प्रखंट के 35 गाउं सबसे जादा प्रभावित हुए हैं पूर्णिवा के कारण समुद्र में ज्वार भाटा आ रहा है, इससे समुद्र में जलनिशकासन नहीं हो पा रहा माजी ने कहा कि स्तिती में जल्दी सुधार होगा, मुखे मंत्री ने जिला कलेक्टर को ततकाल बार प्रभावित लोगों के पास पहुचने और राहत और बचाव कारियों में तेजी लाने के भी निर्देश दिये हैं